हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। ये कल का टाइमर है फ्रेंड, कल मैंने सेवन आवर की स्टडी की थी और आज मैं चार बजे उठी थी। तो उठने के बाद फिर मैं आ गई थी यहाँ पर स्टडी के लिए। तो अभी यहाँ पे वीडियो क्लियर नहीं आ रहा था तो फिर मैंने दोबारा उठ के और फिर उसको सही किया। और मैं यहाँ पर अभी लूसेंट ही पढ़ रही हूँ और फिर मैं चली जाऊँगी खाना बनाने के लिए, क्योंकि मुझे आज नहाना था, इसीलिए मैं साढ़े पाँच बजे तक पढ़ी थी और फिर उसके बाद चली गई थी अपना खाना बनाने के लिए। तो फिर मैं यहाँ पर बना रही हूँ गिलकी की सब्ज़ी, जिसे तोरई भी बोलते हैं, और वही आज मैं अनु को टिफ़िन में देने वाली हूँ। और फ्रेंड्स, आज मेरी तबीयत ठीक नहीं लग रही थी मुझे, तो अभी एक दो दिन ऐसे ही मेरी स्टडी चलेगी, क्योंकि अभी थोड़ा मुझे ठीक नहीं लग रहा है। मेरे पैर वगैरह बहुत दर्द हो रहे हैं, मेरे पैरों में दर्द बहुत ज़्यादा है और बैक पेन भी है, तो इस वजह से अभी मैं ज़्यादा बैठ भी नहीं पा रही हूँ। लेकिन फिर भी मैं आज का मेरा टारगेट है कि मैं कम से कम सिक्स आवर की स्टडी तो कर ही लूँ। और फिर अब देखती हूँ कि मैं आज के टारगेट में कितना अचीव कर पाती हूँ। कल तो मैंने सेवन आवर की स्टडी कर ली थी, कल भी मेरी तबीयत ख़राब थी पर कल इतनी नहीं थी, पर आज मुझे थोड़ा ज़्यादा ही वीकनेस फील हो रही है। तो अभी एक दो दिन ऐसा ही रहेगा, उसके बाद मैं ठीक हो जाऊँगी। तो यहाँ पर मेरा खाना बन रहा है और आज देखती हूँ कि टारगेट अचीव हो पाता है या नहीं हो पाता है। ये तो होता ही रहता है कि कभी हम अपना टारगेट अचीव कर लेते हैं और कभी नहीं करते हैं, तो इसमें कोई इतनी परेशान होने वाली बात नहीं है। अगर कर लेते हैं तो बहुत अच्छी बात है और नहीं करते हैं तो फिर अगले दिन हमें फिर से ट्राई करना है और हमें ट्राई करते रहना है तब तक कि हमें सक्सेस मिल नहीं जाती है। क्योंकि जब तक हम हार मानते रहेंगे और ट्राई नहीं करेंगे तो फिर हमें ऐसा ही लगेगा। अभी मैं कितने दिन से कोशिश कर रही थी तो कल मेरी सेवन आवर की स्टडी हुई। अब धीरे धीरे मैं इस टाइम को और इंक्रीज़ करने की कोशिश करूँगी, बट कभी हाँ हमारी हेल्थ अच्छी ना हो और फिर भी हम पढ़ते ही रहें और हम और ज़्यादा बीमार हो जाएं तो हमें वैसा भी नहीं करना है, क्योंकि काम भी पूरा हमें ही करना होता है और फिर बाकी फैमिली को भी देखना होता है। इसीलिए हमें अपनी हेल्थ का भी ध्यान रखना पड़ेगा, क्योंकि अगर हेल्थ नहीं है तो फिर हम स्टडी भी अच्छे से नहीं कर सकते हैं, क्योंकि हम फोकस ही नहीं कर पाएंगे फिर। और यहाँ पर खाना बनाने के बाद फिर मैं अपने यूटेंसिल्स भी क्लीन करने लग गई थी और साथ में अभी सब्ज़ी पक रही है मेरी और अभी मैं बना लूँगी रोटी।
तो उसके बाद फिर मेरा खाने का काम हो जाएगा और बर्तन मैंने अभी इसलिए क्लीन करे क्योंकि रात को मैंने क्लीन नहीं करे थे, मुझसे हो नहीं पा रहे थे। तो फिर इसीलिए मैंने छोड़ दिए थे और सुबह फिर मुझे क्लीन करने पड़े वो। तो अभी बस मैं रोटी बना लूँगी और आज मैं साथ में ही पूरी रोटी बना लूँगी क्योंकि बाद में क्या पता मुझसे बने या ना बने, इसीलिए मैं पूरी अभी बना लूँगी लंच के लिए भी। और फिर उसके बाद जाऊँगी मैं स्टडी के लिए। सोच रही हूँ कि स्टडी में क्या पढ़ूँ। और अभी फ्रेंड आज मैंने अपना पूरा सिलेबस भी लिख लिया है कि मुझे कैसे क्या करना है आगे और कैसे पढ़ना है। तो मेरा जो इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग है उसमें सिक्स सब्जेक्ट हैं जो मैंने अभी लिखे हैं। तो अभी मैं थ्री पे ही फोकस करूँगी और थ्री मैं बाद में पढ़ूँगी क्योंकि वो बहुत लेंदी है। आ, इसमें इस एग्ज़ाम में मैथ्स नहीं आता मगर जो टेक्निकल होता है वो बहुत ही ज़्यादा लेंदी होता है और मैथ्स से भी बहुत टफ होता है। इसीलिए उसको पढ़ने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है और मुझे छोड़े हुए काफ़ी टाइम हो गया है अपनी स्टडी को। और मैंने बीच में मैथ्स वगैरह ये सब तो फिर भी मतलब पढ़ ली होगी, मगर मैंने टेक्निकल को छुआ तक भी नहीं है जब से मैंने अपनी स्टडी छोड़ी है। यानी कि मुझे टेक्निकल छोड़े हुए काफ़ी टाइम हो गया है, मगर फिर भी मैं चीज़ों को रिकॉल करने की कोशिश कर रही हूँ और वो मुझे रिकॉल हो जाती है, बट वो मुझे ज़्यादा टाइम तक याद नहीं रह पा रही है तो मैं बार बार रिवीजन कर कर के और उनको करने की कोशिश कर रही हूँ। और यहाँ पर फिर मैंने हनु को भी रेडी कर दिया था और अभी मैं उसको ब्रेकफास्ट करवा रही हूँ। और ब्रेकफास्ट में मैं भी फ्रूट्स ही खाऊंगी आज। और यहाँ पर टीवी में मैंने सॉन्ग चला रखे थे क्योंकि तभी भी मेरा मूड अच्छा नहीं होता है तो मैं सॉन्ग सुन लेती हूँ। और अभी टाइम हो गया है एट नाइनटीन और मैं आ गई थी यहाँ पर स्टडी के लिए। तो मैं रीजनिंग पढ़ूँगी अभी इस स्लॉट में। और हनु भी स्कूल चला गया है तो अभी मेरे पास टाइम तो बहुत है पढ़ने के लिए। तो अभी देखती हूँ मैं कितनी देर पढ़ पाती हूँ। तो मैंने यहाँ पर रीजनिंग पढ़ना चालू कर दिया है। मेरे पास रेलवे की किरण पब्लिकेशन की बुक है, उसमें रेलवे के प्रीवियस ईयर है। एसएससी की मेरे पास कोई रीजनिंग की बुक नहीं है प्रीवियस ईयर की, तो वो मैं मोबाइल से ही करती हूँ। बट अभी रेलवे की है तो मैं उसमें से भी क्वेश्चन सॉल्व कर लेती हूँ। अब चाहे तबीयत ठीक हो या नहीं हो, लेकिन हमें कोशिश तो करनी ही है ना पढ़ने की, क्योंकि अगर हम बिल्कुल ही हार मान लेंगे और तो हमारा शरीर तो ऐसा है जो वो फिर हमको रेस्ट ही करने के लिए मजबूर कर देगा। और हमारा माइंड भी जब तक एक हद ना हो जाए कि हाँ बस अब मैं बिल्कुल भी नहीं पढ़ सकती हूँ, मैं तभी स्टडी को छोड़ती हूँ, बाकी ऐसे नहीं छोड़ती हूँ। फिर यहाँ पर मैं लेट के पढ़ने लग गई थी क्योंकि फिर मुझ बैठा नहीं जा रहा था क्योंकि मेरे बैक में बहुत पेन हो रहा था, इसीलिए फिर मैं लेट गई और लेट के थ्योरी सब्जेक्ट पढ़ने लग गई थी मैं एन सी आर टी सार संग्रह की बुक से। मतलब मैं जैसे तैसे करके ट्राई कर रही थी कि हाँ मैं थोड़ी देर और पढ़ लूँ, थोड़ी देर और पढ़ लूँ, तो मैं यहाँ पर वही लेट के पढ़ने लग गई थी इसीलिए। फिर उसके बाद मैं मुझसे पढ़ा नहीं गया तो फिर मैं सो गई थी और फिर सोने के बाद मैं उठी हूँ अभी एक एक बज रही होगी टाइम, एक या डेढ़ बज रही होगी, मैंने देखा नहीं था। और फिर मैं यहाँ पे जो बारिश आने लग गई थी तो फिर मैं ऊपर जो कपड़े डाल रखे थे मैंने छत पे वो लेके आ गई थी और फिर मैं उनको नीचे ही डाल दूँगी अभी, क्योंकि अभी ऊपर तो फिर और लेंगे, इसीलिए फिर मैं यहीं पे सुखा दूँगी उनको तो वो सूख जाएंगे अच्छे से। कपड़े डालते डालते मेरे माइंड में यही थॉट्स चल रहा था कि मैं आगे की स्टडी को कैसे करूं। तो फिर हनु के आने के बाद फिर हमने लंच किया और उसके बाद फिर मैं आ गई थी यहाँ पर स्टडी के लिए। तो अभी अपनी बची हुई स्टडी मैं इसी स्लॉट में करूँगी क्योंकि अभी इस टाइम पे ज़्यादा काम भी नहीं होता है हमारे पास, तो अभी मैं यहीं पे पढ़ूँगी। और यहाँ पर मैं चाय भी बना के ले आई थी अपने लिए क्योंकि बिना चाय के तो मुझसे अभी स्टडी होने वाली है नहीं। तो फिर मैं यहाँ पर नेटवर्क थ्योरम पढ़ रही थी। ये इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का सब्जेक्ट है, जो इससे बिलोंग करते हैं वो समझ जाते होंगे जो मैं सब्जेक्ट के नाम लेती हूँ वो। तो अभी मैं उसी को पढ़ूँगी और फिर उसके बाद अभी देखती हूँ मैं कितनी स्टडी हो पाती है मेरी, मैं आपको आगे वीडियो में दिखा दूँगी। और उसके बाद फ्रेंड्स स्टडी करने के बाद वही मेरे जो डेली काम थे मैंने वही किए। तो आज मेरी स्टडी हो पाई है वो मैं आपको दिखा रही हूँ। आज मैंने कम स्टडी करी है, फाइव आवर और सेवनटीन मिनट्स की। तो आज मेरी तबीयत ठीक नहीं थी इस वजह से, और आज मैं जल्दी भी उठ रही हूँ, फोर फिफ्टी फाइव हो गया अभी टाइम।